जय हिंद साथियों, सबसे पहले स्वागत है आप सभी को इस नए वीडियो पे। Lalit Narayan Mithila विश्वविद्यालय द्वारा डिग्री पार्ट वन के कैंडिडेट जिसका सेशन 2022 से 25 है, उन सभी कैंडिडेट के Dummy Registration Card जारी कर दिया गया है। इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ आप अपना Dummy Registration Card कैसे डाउनलोड कर पाएंगे। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके और को ऑन करके जरूर रखिएगा, ताकि इस तरह के वीडियो जब भी मैं अपलोड करूंगा तुरंत आपका नोटिफिकेशन पहुंच जाए। Dummy Registration Card डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउजर को ओपन करिएगा और गूगल सर्च बार में टाइप करिएगा W W W dot LNMU info dot in. जैसे आप लोग मोबाइल स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस प्रकार से आप लोगों को टाइप करना है और सर्च कर देना है। जैसे ही टाइप करके सर्च करेगा तो LNMU info dot in के वेबसाइट ओपन हो जाएगा। जैसे आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे, इस प्रकार से ओपन होगा। आप लोगों को Dummy Registration Card डाउनलोड करना है या मिथिला यूनिवर्सिटी से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है इस साइट पे डाल दिया जाता है। नीचे आना, नीचे आने के बाद लेटेस्ट न्यूज अनाउंसमेंट सर्कुलर पर देखिएगा, download LNMU Part 1 Dummy Registration Card 2022 से 25 पर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करिएगा तो अगला इंटरफेस इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप लोगों के Dummy Registration Card से लेकर सभी जानकारी दे दिया गया है। आप लोगों को बता दूं कि आप लोग Dummy Registration Card जो डाउनलोड करिएगा उसके लिए एप्लीकेशन नंबर की ज़रूरत पड़ता है। तो जब आप ऑनलाइन आवेदन किए होंगे एडमिशन के समय तो आप लोगों को इस प्रकार का स्लिप देखने को मिल रहा होगा। तो उसी पर जो है एप्लीकेशन नंबर अर्थात फॉर्म आईडी देखने को मिल जाएगा, आप लोगों के पास रहेगा वो चीज़। आप लोगों को फॉर्म आईडी लिखना है। उसके बाद जो है आप लोगों को एक चीज़ और बता देता हूँ कि Dummy Registration Card डाउनलोड करने के बाद आप लोगों को किसी प्रकार की सुधार करना है तो दो चीज़ को छोड़ करके सभी चीज़ सुधार हो जाएगा। जैसे आप लोग अपने ऑनर सब्जेक्ट का सुधार नहीं करवा सकते हैं और न ही कैटेगरी का सुधार करवा सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि आप लोगों को Dummy Registration Card कैसे डाउनलोड करना है। तो यहाँ पे देखिए आप लोगों को लिंक देखने को मिलेगा, download BA BSc BCom Part 1 Dummy Registration Card 2022-25, और आगे में क्लिक here देखने को मिल रहा होगा। आप लोग देख रहे होंगे। आप लोगों को क्या करना है, क्लिक here पे क्लिक करना है और थोड़ा देर ही वेट करना है, ठीक है। जैसे ही क्लिक here पे क्लिक करिएगा तो अगला इंटरफेस ओपन होने लगेगा, जैसे आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे, इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि Dummy Registration Slip for UG session 2022 से 25, और यहाँ पे आप लोगों को सर्च बार का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे इंटर your uniform ID, इस पे अपना जो यूनिवर्सिटी फॉर्म आईडी है वो टाइप करना है और आगे में सर्च का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। तो इस पे आप लोगों को पहले अपना जो यूनिवर्सिटी फॉर्म आईडी है, मैंने आप लोगों को बता दी है कि कौन सा यूनिवर्सिटी फॉर्म आईडी होता है, उसे आप लोगों को टाइप करना है और सर्च पे क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही सर्च पे क्लिक करिएगा तो आप लोगों का जो Dummy Registration Card है वो डाउनलोड होने लगेगा या स्वैप हो जाएगा, जैसे आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं। अब आप लोगों को जो Dummy Registration Card है वो देखने को मिल रहा होगा। आप अपना नाम चेक कर लीजिएगा, पिताजी का नाम, माताजी का नाम, अपना डेट ऑफ बर्थ चेक कर लीजिएगा, आप अपना कैटेगरी चेक कर लीजिएगा, क्या जेंडर चेक कर लीजिएगा, क्लास रोल नंबर देखने को मिल जाएगा, आप अपना कोर्स नेम सेलेक्ट कर किए होंगे तो वो देख लीजिएगा, अपना ऑनर्स सब्जेक्ट देख लीजिएगा, उसके बाद जो है अपना सब्सिडरी सब्जेक्ट देख लीजिएगा, उसके बाद जो है अपना कंपोजिशन सब्जेक्ट देख लीजिएगा। और इम्पोर्टेंट डायरेक्शन में आप लोगों को जो बातें दिया गया है उसे आप लोगों को अवश्य याद रखना है कि कृपया सुनिश्चित करें कि मुद्रित सभी जानकारी सही है, ये आप लोगों को देख लेना है, ठीक है। अगर किसी प्रकार की गलतियां होता है तो आप लोगों को सुधार करने का जो डेट दिया गया है वो 23 जनवरी 2023 से 22 फरवरी 2023 तक अपने महाविद्यालय में जा कर के इस बात की सूचना दे करके सुधार करवा सकते हैं। उसके बाद तीसरा नंबर है, कृपया इस पर्ची को भविष्य के लिए आप लोगों को संभाल करके रखना है। तो ये चीज़ आप लोगों को सुनिश्चित कर लेना है। बाकी चीज़ देख लीजिएगा कि सही है तो आप लोगों को यहाँ पे प्रिंट कर लेना है। तो नीचे आप लोगों को ऊपर में देखने का रेड कलर में देखा क्लिक है टू प्रिंट, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है और उसके बाद Dummy Registration Card को प्रिंट करके रख लेना है, ठीक है, ताकि भविष्य में आप लोगों को काम हो। और गलती होगा तो इसे प्रिंट आउट करा करके अपने महाविद्यालय में जा करके सुधार करवा सकते हैं। वो चीज़ मैं मैंने आप लोगों को पहले भी बताया हूँ। तो I hope कि आप लोगों को जानकारी समझ में आ चुका है कि आप लोग Dummy Registration Card कैसे डाउनलोड करेंगे। तो वीडियो कैसा लगा मुझे बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।